जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Khortha King Official पे। आइए हम बात करेंगे farichh dahar के पूरे कहानियों को। तो हम लोगों ने पढ़ लिया है, इसमें से तेरह कहानियों को हम लोगों ने जो भी थ्योरी था वो सारे थ्योरी क्लास को हम लोगों ने देख लिया। साथ ही साथ जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते थे वो हमने क्या किया कि सेपरेट कहानी, ए, हर कहानी के अंत में हम लोगों ने प्रश्न भी साथ ही साथ देखने का प्रयास किया और उन सबों में जो महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते थे वो सारे प्रश्नों को हम लोगों ने हल करने का प्रयास भी किया। तो आइए अब हम बात करेंगे आज farichh dahar के सभी कहानियों से लेकर के जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं वो सारे प्रश्न आपको एक वीडियो में यहाँ से कंप्लीट आपका होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं इस कहानी सेशन को और एक एक करके सभी प्रश्नों को हम देखते चलेंगे कि किस कहानी से कौन से प्रश्न और किस तरह के प्रश्न जो वो बन सकते हैं आपके एग्जाम्स में। सबसे पहले याद रखना कि farichh dahar को लिखा किसने है, तो इसे लिखा है पंचम महतो के द्वारा। तो पंचम महतो ने इस पुस्तक को लिखा है, तो ये तो सबसे पहले आपको ये याद रखनी है। आइए शुरू करते हैं इस कहानी को। तो सबसे पहले तो हम देख लेते हैं कि इस पुस्तक में कौन-कौन सी कहानी है। तो कहानियों को एक नज़र हम डाल लेते हैं पहले। तो इसमें पहला आता है हेराइल हॉंसी, फिर है उदासी, bendail chhauwa, karma. karma के बाद फिर आता है didi ji, rakatbari, dine, chatiya, Manan, उसके बाद है फिर manek betha, bhoot, punya और dukha। पहले जो था वो ग्यारह कहानी यहाँ तक आपको जो है वो पढ़ना था, बाद में इसमें दो कहानियाँ और इसमें ऐड किया गया इस पुस्तक में, तो तेरह कहानी इसमें कुल मिलाकर के तेरह कहानी है। ठीक है, एक एक करके हम सभी प्रश्नों को देखते हुए चलेंगे। सबसे पहले हम जान लेते हैं farichh dahar किताब के बारे में, क्योंकि सबसे पहले कहानी की शुरुआत करेंगे उससे पूर्व इस पुस्तक के बारे में आपको जानना अति आवश्यक है। farichh dahar कहनी गोछ या संग्रह के लिखवैया का नाम बतावा। तो सबसे पहले तो याद हो सकता है कि सवाल यही बन जाए कि farichh dahar जो वो कैसी रचना है, कविता संग्रह है, कहानी संग्रह है, नाटक है या तो फिर उपन्यास है। इस तरह के ऑप्शन आपको दे करके ये सवाल बन सकता है। तो पहला तो आपको समझ में आ गया कि यह एक कहानी संग्रह है जिसमें से तेरह कहानियां पढ़ना है। अब इसके लेखक कौन है, तो इस पुस्तक को लिखा किसने, तो पंचम महतो के द्वारा लिखा गया, जैसे हमने पहले देख लिया है। farichh dahar कौन रकम में किताब लागे, तो यह एक कहानी गोछ है या कहानी संग्रह है, तो यह भी सवाल यहाँ पे शामिल कर दिया गया है। farichh dahar कहानी संग्रह एक प्रकाशक के नाम बतावा, तो इस पुस्तक को एक प्रकाशक का नाम अगर पूछा जाए तो बाली डी khortha कमेटी बोकारो इसका जो वो पुस्तक का प्रकाशक है। अगला सवाल है कि farichh dahar कहानी संग्रह के पहिल प्रकाशन बछर बतावा, तो पहिल प्रकाशन बछर कौन सा होगा, दो हज़ार एक होगा। इस पुस्तक का दूसरा प्रकाशन कब हुआ था, तो दो हज़ार इक्कीस में इसका दूसरा प्रकाशन हुआ था। ठीक है, इसमें से दो कहानी भी जोड़ा गया उसमें। farichh dahar कहानी संग्रह कई गो कहानी शामिल है, तो farichh dahar कहानी संग्रह में कुल कितने कहानी, तो तेरह कहानियां हैं। अगला सवाल है कि farichh dahar कहानी संग्रह के संपादक के नाम बतावा जे 25 दिसंबर 2001 ईस्वी पानुरी जी के इक्यासीवीं जयंती के अवसरें लुआठी पत्रिकाएं बहरायल हल, तो गिरधारी गोस्वामी आकाश खूंटी इसका जो वो सही आंसर हो जाएगा। इस पुस्तक के संपादक अगर आपसे पूछा जाए तो गिरधारी गोस्वामी आकाश खूंटी होगा। चलिए अगला सवाल है कि farichh dahar कहानी संग्रह के भूमिका के लिखवैया बतावा। तो इसकी, इस पुस्तक की भूमिका जो लिखा है वो शिवनाथ परमानी के द्वारा लिखा गया है, जो कि अध्यक्ष है खोरठा साहित्य संस्कृति परिषद के। तो ये आपको याद रखने, शिवनाथ परमानी के द्वारा farichh dahar कहानी संग्रह है उसकी भूमिका इसके द्वारा लिखा गया है। संपादक कौन है? तो गिरधारी गोस्वामी आकाश खूंटी। लेखक कौन है? तो पंचम महतो। farichh dahar कहानी संग्रह के दूसर प्रकाशन और प्रकाशक, तो दूसर प्रकाशन कब हुआ? 2021 में बालीडीह खोरठा, ए, बालीडीह स्टील सिटी बोकारो के द्वारा। पंचम महतो जी के बापे के नाम बतावा। अब यहाँ पे लेखक के बारे में हमने जान लिया, लेकिन अब लेखक से संबंधित भी प्रश्न आपके एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। तो पंचम महतो जी के बापे के नाम बतावा, तो इनका सही आंसर हो जाएगा गजाधर महतो। पंचम महतो जी के माए के नाम तो झूला देवी। अगला सवाल है कि पंचम महतो जी का जन्म बछर बतावा, तो इनका जन्म 28 जनवरी उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को हुआ है। कहाँ पे हुआ है? तो माराफारी बोकारो में। तो जन्म ठाव अगर पूछा जाए तो माराफारी बोकारो में इनका जो वो जन्म हुआ है। पंचम महतो जी के कौन कौन सम्मान से सम्मानित करल गेलै? तो खोरठा रत्न सम्मान 2000 ईस्वी में और अखरा सम्मान 2013 ईस्वी में से सम्मानित करल गेलै। पंचम महतो जी के चर्चित रचना का नाम बतावा, तो farichh dahar ये कहानी संग्रह है, मन चरैया एक यात्रा वृत्तांत है और ककर नामे लिखब गीत या एक कविता संग्रह है। ये इनकी चर्चित रचनाएं हैं। पंचम महतो लिखल चर्चित यात्रा वृत्तांत किताब कर नाम हके, तो पंचम महतो के द्वारा लिखा गया चर्चित जो यात्रा वृत्तांत है उसका नाम है मन चरैया। मन चरैया पुस्तक के बारे में अगर हम बात करें तो इसका प्रकाशन 2009 में करील पत्रिका में किया गया था। इसके प्रसाकक, प्रकाशक कौन है? तो बालीडीह खोरठा कमेटी बोकारो के द्वारा इसका प्रकाशन किया गया। इसमें कुल कितने यात्रा वृत्तांत है? तो 8 यात्रा वृत्तांत को इसमें जो वो शामिल किया गया इस पुस्तक में। और बता दें कि यह यात्रा वृत्तांत का पहला पुस्तक माना जाता है खोरठा में, ये भी आपको ध्यान रखनी है। कौन कौन से 8 यात्रा वृत्तांत को इसमें शामिल किया गया? तो वो है अंडमान, काठमांडू डहरें, उज्जैनी, धरती सड़क शांतिकुंज, तिरुपति, हवाई यात्रा, कोणार्क यात्रा और गंगा सागर। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि खोरठा यात्रा वृत्तांत के पहल किताब के नाम बतावा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा मन चरैया, जो कि पंचम महतो के द्वारा लिखा गया। खोरठा पहिल खांटी कहानी संग्रह के नाम बतावा, तो खोरठा के पहिल खांटी संग्रह अगर पूछा जाए कहानी संग्रह के नाम तो वो है farichh dahar. तो अगर सवाल बनता है कि खोरठा में कहानियां तो बहुत सारा लिखा गया है, कहानी संग्रह या पुस्तक बहुत सारा लिखा गया है, लेकिन सिर्फ खांटी कहानी संग्रह यानी सिर्फ कहानी को अगर एक में शामिल किया गया हो तो वो पहला माना जाता है, वो है farichh dahar को ही, जिसको लिखा है पंचम महतो ने और इसमें 13 कहानियों को शामिल किया गया है। चलिए अब हम बात करते हैं इसके, इस कहानी संग्रह की पहली कहानी हेराइल हॉंसी। तो हेराइल हॉंसी कहानी के लेखक के नाम बतावा, तो इसको लिखा है पंचम महतो के द्वारा। हेराइल हॉंसी कौन किताब, किताबें छपल कहानी है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा farichh dahar. हेराइल हॉंसी कहानी का मुख्य पात्र है, तो इसका सही आंसर होगा विमल बाबू। विमल बाबू इसके कहानी का जो वो मुख्य पात्र है हेराइल हॉंसी का। हेराइल हॉंसी कहानी कमिया या नौकर कर नाम की रहो है, तो ओकर कमिया के नाम रहो रामू। विमल बाबू गिरनी कर नाम रहो है, तो ओकर नाम रहो है नियोती। तो एकर सही आंसर भऽ जेतै नियोती।
अगला सवाल है कि विमल बाबू कौन शहरे नौकरी कर रहल? तो विमल बाबू जो वो रांची शहरे नौकरी कर रहल। विमल बाबू हाई स्कूल पास करल बादे वरदान ए, बर्धमान शहरे कौन पढ़ाई करल हल? तो इंजीनियर के पढ़ाई करल हल। विमल बाबू कई गो छुआ हलथिन? तो दू गो बेटा छुआ हलथिन, है ना। लेकिन दुइयो छुआ बाहर में रहलथिन, एगो पुणे चल गलथिन, एगो अमेरिका चल गलथिन और दुइयो कभी घरे ना आयलथिन, जेकर कारण से जो वो विमल बाबू काफ़ी ज़्यादा परेशान रहलथिन अपन पत्नी के साथ में। और जैसे लगल लगल है कि हमर हेरा ए, हंसी जो वो पूरा हेरा गेल है, ओकरे पर ये कहानी लिखल गेल है कि हेरायल हंसी जो पूरा खुशी जो वो हम लोगों का कहीं ना कहीं छीन गया है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि विमल बाबू के बोर्ड बेटा कौन कॉलेज से इंजीनियर के पढ़ाई कर रहा? तो विमल बाबू के बोर्ड बेटा जो है वो कौन कॉलेज से इंजीनियर के पढ़ाई कर रहा? तो बीआईटी मेसरा रांची से। बोर्ड बेटा के नौकरी कौन जगह पोस्टिंग भेल है? तो पूना शहरे जो वो बड़ बेटा के पोस्टिंग भेल रहे। विमल बाबू के बोर्ड बेटा के बियाह कौन शहरे एगो बोर्ड आला ऑफिसरे घर पढ़ल बेटी संगे कर देल हला? तो पटना में एगो बड़ ऑफिसर घर के ए, बेटा के बियाह भेल रहे। विमल बाबू के छोट नुनू या छोट बेटा कौन कॉलेज से इंजीनियरिंग के पढ़ाई पास करल हला? तो इंजीनियरिंग कॉलेज रुड़की से वो पास करल हला छोट नुनुआ, और बड़का नुनुआ कहाँ से? तो रांची से। विमल बाबू के छोट नुनू नौकरी करो हल तो ई अमेरिका में नौकरी करो हल। तो बड़ नुनू कहाँ पे? पूना में नौकरी कर हल, और छोट नुनू कहाँ पे? अमेरिका में नौकरी कर हल। विमल बाबू के छोट नुनू के बियाह कौन जगह प्रेम बियाह करके कर लेल हले? तो अमेरिका में ही एगो अपन लड़की देख करके और प्रेम विवाह कर ले हले। अगला सवाल है कि विमल बाबू कामिया रामू के जनी या गिरनी के की नाम रहो? तो ओकर नाम रहो गौरी। तो अगर आंसर हो जाएगा गौरी। बाबू छोड़ दहक ई बड़ी शैतान भय गेल है, तोहर धोती टा गंजा देलो, ई बात के ककरा से कहो है? तो यह बात नियोती जो है वो विमल बाबू से कहती है, अपनी यानी विमल बाबू की पत्नी कहती है विमल से, विमल बाबू से। नाय रे बोकी छुआ भगवान हवा है, फूल रकम परिवार एकरा हमर संगे खेले दे, ई कथन के आर ककरा से कहले? तो यह बात जो वो विमल बाबू नियोती से कहते हैं। अब ये बच्चा कौन रहता है? तो बच्चा रहता है उसका जो नौकर रामू रहता है उसी का पुत्र रहता है, क्योंकि विमल बाबू के अपने बेटे तो दोनों अलग-अलग जगह रहते हैं, वो तो कभी घर आते नहीं हैं, लेकिन उनका उसका जो नौकर रहता है वो बड़ा ही कह सकते हैं कि हमेशा साथ देने वाला रहता है और ईमानदारी पूर्वक जो है वो घर में काम करता है, जिसके कारण से रामू का विवाह जो है ये विमल बाबू ही देख रेख करके उसका शादी कर देते हैं, जिसका जिसकी पत्नी का नाम गौरी रहता है। दोनों का विवाह होता है, कुछ दिन के बाद बच्चा का जन्म होता है और वो बच्चा आने के बाद विमल बाबू और नियोती के जैसे जीवन में लगता है कि एक नया खुशहाल जीवन उनके पास में जो वो घूम कर आया हो। तो ये कहानी पूरा है। अगर आपने पूरा कहानी नहीं पढ़ा है तो आप इस वीडियो के सेक्शन में जाएंगे या इसके डिस्क्रिप्शन में भी लिंक डाला हुआ है, या तो चैनल के प्लेलिस्ट में farichh dahar करके आपको एक पूरा प्लेलिस्ट बना हुआ है। एक एक करके हम सभी कहानियों को टॉपिक वाइज कवर करते हुए चले हैं। तो अगर आपको पूरा देखना है कहानी तो आप वहां पे जाकर के पूरा कहानी को समझ सकते हैं, ताकि आसानी से इन सारे प्रश्नों को आप हल कर पाएंगे।
अगला सवाल है कि बेचारा गरीब ई सब हमने कते सेवा करहत, ई कथन ककर लागे? तो यह बात नियोती बोलती है ए, किसको लेकर के? तो रामू और उसकी पत्नी गौरी को लेकर के, क्योंकि वो बड़े ईमानदारी पूर्वक जो अपने बेटा होता है वो कभी साथ नहीं देता है, लेकिन एक नौकर जो है वो हमेशा साथ देने वाला होता है, जिसके कारण से ये लोग जो वो हमेशा रामू को काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं। अगला सवाल है, हाँ रे इनखक सेवा दाम हामिन की दिए पारब, आबरी हामिन गाछेक पाकल आम भई गेल हों, कखनो टिपक जाय पारो, तो की ई सबके कर्जा ले के जायब? ई कथन ककर लागत? यह बात विमल बाबू बोलते हैं कि इतना सेवा ए, रामू और उसकी पत्नी गौरी जो है इतना सेवा हम लोगों का करता है, अब हम लोग कुछ दिन के बाद मर जाएंगे, तो क्या इन लोगों के लिए कुछ कुछ तो हम लोग करके जाएं। अगर कुछ नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं इन लोगों का कर्ज हम लोगों के ऊपर में रह जाएगा। विमल बाबू आर ओकर गिरनी नियोती काहे घर में फिकिरे रहो हल? तो धन संपत हवल बादे भी घर पूरा सुनसान रहो हले सही लेल। तो घर सब में संपत्ति भी बहुत, हर चीज़ सब कुछ था, बड़ा बड़ा ये घर बना हुआ था हवेली जैसा, लेकिन वहाँ पे रहने वाला कोई आदमी नहीं था। एक नियोती अकेली रहती थी और विमल बाबू, ये दोनों जो वो परिवार जो वो कह सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा दुखी रहती थी, ना बेटा है ना पुतोहू है ना नाती पोता है खेल देखने के लिए, तो जिसको लेकर के ये काफ़ी ज़्यादा परेशान होते हैं। यही विमल बाबू एक दिन इतना खुश हुए थे कि चलो दोनों बेटा जो है वो हमारा सेटल हो गया, अब अच्छा कमाने धमाने लगा, अब हम लोग जो वो बड़ा खुशी से रहेंगे। लेकिन यही जो वो खुशी के चक्कर में उल्टा इन लोगों को इतना ज़्यादा दुखों का सामना करना पड़ता है कि वही अपने बेटे जो जिनको ये उतना मेहनत करके पढ़ा लिखा करके और उतने बड़े पोस्ट पर भेजते हैं नौकरी करने के लिए, लेकिन वही जो वो कभी अपने माँ बाप को देखने तक नहीं आते हैं। इसी को लेकर के इस कहानी का जो नाम रखा गया वो है हेराइल हॉंसी। तो ये सभी चीज़ आपको समझना है। हेराइल हॉंसी कौन व्यथा के कहानी बतवल गेल है? तो यह पारिवारिक बिखराव के बारे में इस कहानी में जो वो बताया गया है। विमल बाबू आपन सभे संपत्ति ककर नामे वसीयत कर देला? तो आधा संपत्ति मरल बादे एगो धार्मिक ट्रस्ट के हवत और आधा जो वो रामू जो उसका नौकर होता है उसका। तो कहीं ना कहीं ये विमल बाबू और उसकी पत्नी नियोती जो है वो दोनों बातचीत करती है कि इतना कुछ इन लोग हम, हम लोगों के लिए किया है, तो कहीं ना कहीं हम लोग को भी इसके प्रति कुछ करके जाना चाहिए, नहीं तो ये इन लोगों का कर्ज जो है हम लोगों के ऊपर में रह जाएगा। भले हम इसको नौकर के नौकरी के बदले हम लोगों ने पैसा किया दिया है, लेकिन वो काफ़ी नहीं है, वो तो इनका मेहनत का आधा भी नहीं है। जितना ये लोग मेहनत करते हैं उसका हम लोग क्या है उसका पाँच परसेंट भी हम लोग नहीं दिए, जिसको लेकर के वो लोग काफ़ी ज़्यादा गहन चिंतन करते हैं और अंत में उन लोग पहुंचते हैं कि आधा पैसा जो वो एक धार्मिक ट्रस्ट में दे देते हैं और जो आधा पैसा बचता है वो पैसा जो वो सारा संपत्ति का ए, जो वो अपने नौकर रामू के नाम से वसीयत कर देता है कि मरने के बाद जो होगा वो इन्हीं लोगों के नाम होगा।
विमल बाबू आर नियोती के आंखें काहे लोर डबडबाए जाए? तो बेटा पुतो नाती पोता रहला बादे भी घर पूरा सुनसान रहो है और कभो उ सभिन घर ना आबो है आबो हत, से कारण से उ सब जो है वो आँख पूरा डबडबाए जाए है। चलिए अगला कहानी है उदय उदासी। तो उदासी कहानी के लेखक के नाम बतावा। तो उदासी कहानी के लेखक है पंचम महतो। उदासी कहानी कौन किताबें छपल है? तो farichh dahar कहानी छपल है। उदासी कर सही अर्थ किया हुआ है? तो मंझान, बेमन, हाय निसार। उदासी शीर्षक कहानी के मुख्य पात्र है लागे, तो उदासी कहानी के मुख्य पात्र लागे उदासी, जो कि बुधना और सोमरी तीसरकी बेटी है ना, बुधना और ए, सोमरी के तीसरकी बेटी रहो उदासी। उदासी कहानी उदासी के बापे के नाम की रहे? तो उदासी के बापे के नाम रहे बुधना। उदासी कहानी है उदासी के माए के नाम की रहे? तो उदासी के माए के नाम रहे सोमरी। उदासी के एकलौता भाई के नाम की रहे? तो उदासी के भाई के नाम रहे राजकुमार, यानी राजू भी घर में बोलते थे। बुधना और सोमरी कौन कहानी के पात्र लागे? तो यह उदासी कहानी के पात्र लागे। बुधना और सोमरी कई गो छुआ रोहत? तो तीन गो बेटी और एगो बेटा, यानी चार गो छुआ रोहत। लेकिन बेटी सबके उतना ज़्यादा ये सब प्यार नहीं करो थीन, बेटा के एक एगो बेटा रहो है राजकुमार जैसन पूरा ओकरा फूल जैसन रखो थीन और काफ़ी ज़्यादा लाड़ दुलार करो थीन। लेकिन ऐसा उल्टा हो कि बेटा बेटा उबार निकल जाए है, जैसे तैसे एने ओने घूर फिर के चोरी डकैती ये सब पर निशा ये सब करे लगो है। और बेटी छुआ जकरा कहियो बढ़िया से ने पढ़े के न बढ़िया कपड़ा मिलो है, वो पूरा मेहनत करके और वो डॉक्टर बन जाए। तो एकरे बारे में यहाँ पे इस कहानी में जो वो बताया गया है उदासी के बारे में। अगला सवाल देख लेते हैं, उदासी पढ़ लिख के की बन जाए? तो वह डॉक्टर नहीं बन जाए। उदासी कहानी के जैर भाव हक है, तो उदासी कहानी जैर भाव लगे कि बेटा बेटी में फर्क ना करे चाहिए। तो इसका मुख्य रूप से क्या है, इसका भाव जो है इस कहानी का, तो वो है कि बेटा और बेटी में कोई अंतर नहीं करना चाहिए। उदासी मैट्रिक और आईएससी पास करल तो वो प्रथम श्रेणी यानी फर्स्ट क्लास से पास करल हला, जबकि वह बेटा ओकर फेल कर गेल। उदासी के सहेली के बाप की रहे? तो उदासी के सहेली के बाप रहे बीडीओ, जे कि उदासी के काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट कर ले रहे, सहयोग कर ले रहे एकरा पढ़े लिखे में। बुधना अपन बेटा राजकुमार यानी राजू के नाम कौन स्कूले लिखाए दिले? तो कॉन्वेंट इंग्लिश स्कूले लिखाए दिले। और बेटी सबके सरकारी स्कूले नाम लिखाए दिले कि सब पढ़ लिख के की करती, ये सब तो चूल्हे न फूकती। बेटा है राजकुमार है तो ओकर नाम जो वो प्राइवेट स्कूल में कॉन्वेंट स्कूल में लिखाए दिले, इंग्लिश कॉन्वेंट स्कूल में। अगला सवाल है, अगला सवाल है कि नाय बाप हमर नाम कॉलेज में लिखाए दे, हम तोर से किछु ना मांगबो, गिदर ट्यूशन पढ़ाए के हम अपन खर्चा चलाए लेब। ई बात के और बुधना के बुधना से कहले? तो ओकर छोटकी बेटी उदासी कहले ई बात। तो ओकर सही आंसर की भऽ जेतै? उदासी, जे कि ओकर छोटकी बेटी रहे। नाय बाबू तोर छुआ टी हीरा लागो, एकरा पढ़े दी। ई बात बुधना के ए बुधना ए, के ककर लेल कहले? तो यह बात जो वो उदासी को लेकर के जो वो वहाँ के अगल बगल के लोग जो वो बुधना को बोलते हैं।
बुधनाक बेटा राजू पढ़े में कैसन रहो है? तो एकदम बौका, दू दू बार फेल भय के स्कूल से बाहर गेल। तो दोनों बार, दो दो बार फेल हो जाने के कारण से स्कूल जो, स्कूल से उसे जो है वो बाहर कर दिया जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। दीदी हमरा एक बार पार लगाए दे, ई उपकार टा जिंदगी भर नाई बिसरबो। ई बात उदासी आपन कौन बहिन से कहा है? तो जब उदासी को पैसे की ज़रूरत होती है कॉलेज में तो ये कह सकते हैं कि अपने बहन के पास जाती है, मंझली बहन जो होती है, मंझली की बहन के पास जाती है कि दीदी इस बार जो वो हमारा किसी तरह से बेड़ा पार लगा दो, हम इस बात को कभी नहीं भूलेंगे जीवन भर। तो वह किसके पास जाती है? तो मंझली दीदी के पास जाती है, है ना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा मंझली दीदी। जो उदासी नाम लिखाए लिखाए टा हम दे देबो, ये बात के उदासी के कहले? तो यह बात जो वो मंझला बहनोई यानी मंझला जो बहन थी उसके पति के द्वारा यह बात बोला गया। जब उदासी पैसा मांगने के लिए जाती है तो कहीं ना कहीं यह बात जो वो उन लोग बोलते हैं। उदासी कॉलेजे पढ़े घड़ी की काम करो हलिक और आपन खर्चा उठावा हल उठावे के लिए। तो लेडीज हॉस्पिटल जो वो मेस इंचार्ज, लेडीज हॉस्टल जो है वो मेस इंचार्ज के काम कर हली और अपन खर्चा वर्चा निकाल के वो पढ़ली और आगे चल करके वो डॉक्टरनी बनली। उदासी अपन भाई राजकुमार के कौन जगह नौकरी लगाए दिली? तो वह अस्पताल में चपरासी के नौकरी लगा दिली। अब देखिए कि जो बेटी को पढ़ने के लिए सरकारी स्कूल मिला, जिसके लिए बहुत ज़्यादा खर्च नहीं मिला, ना ट्यूशन ना और कुछ, ना अच्छा किताब मिला, ना ढंग का कभी खाना मिला, ना बढ़िया कपड़ा मिला, वो दुख किसी तरह से दुख सह करके जो वो ए, पूरा पढ़ करके वो डॉक्टर बनी। वही बेटा के बेटा को जो वो कई सारा खर्च किया, इंग्लिश कॉन्वेंट स्कूल में नाम लिखाया, खर्च बर्च, नया जूता पॉलिश किया हुआ, पूरा कपड़ा जो वो पूरा इस्त्री किया हुआ यानी आयरन किया हुआ पूरा कपड़ा ड्रेस और एक से एक चीज़ उसे दिया गया। लेकिन बेटा क्या हुआ कि स्कूल में बार बार फेल होकर के स्कूल से निकाल दिया गया। अंत में वो भी सरकारी स्कूल में आ गया और सरकारी स्कूल में पढ़ करके किसी तरह से कुछ दिन तक पास किया, लेकिन वो इतना बदमाशी करने लगा कि अंततः जो वो घर वाले पूरा परेशान हो गए उससे। और अंत में जो वो जेल से बहन ही छुड़ा करके लाती है और लास्ट में जब बहन देखती कि काफ़ी ज़्यादा ये परेशान हो गए हैं इससे पूरे घर वाले, तो उसको नौकरी जो वो उसी अस्पताल में एक चपरासी के रूप में एक काम जो वो लगा देती है। कौन? तो उदासी। बुधना और सोमरी काहे पछताहिक? तो बुधना और सोमरी जो उदासी की माँ बाप रहते हैं, ये इसलिए पहचानते कि जे बेटी के बेस तरी कहियो ना पढ़ लिख, ना बेस तरीके रख लिख से आज कूले के नाम ऊंचा कर लिख। वो बोलते हैं कि जिस बेटी को हमने अच्छा ना अच्छी शिक्षा दे पाए, ना अच्छी कपड़ा दिए, ना कभी उतना अच्छा से हम लोग सपोर्ट किए, वो आज जो वो पूरा कुल का नाम रखी है, कुल का लाज रख दी है। और जो बेटा को हम लोग उतना कुछ किए वो हमेशा हम लोगों को बदनाम ही किया है। कभी चोरी में फंसता है, कभी वो कह सकते हैं कि जेल चल जाता है, कभी इधर है, कभी ये कह सकते हैं कि बदमाशी में वो फंसता है। तो किसी तरह से न किसी तरह से पूरे परिवार को वो हमेशा बदनाम करता रहता है।
अगला जो कहानी है वो है bendail chhauwa, जो कि इस का, कहानी संग्रह की तीसरी कहानी है। bendail chhauwa कहानी के लेखक लागत तो पंचम महतो के द्वारा लिखा गया है। bendail chhauwa कहानी कौन किताबें आयल है? तो ये आयल है farichh dahar किताबें। bendail chhauwa कर माने की हवय तो बिगड़े बच्चे। राखाल साहब कैसन लोग रहे? तो राखाल साहब जो वो नाम जैजका मानुस रहे, गाँव एक पंच और गाँव एक मानिक लोग रहे। राखाल साहब एक छुआ के नाम की रहे? तो ओकर छुआ के नाम रहे मोतीलाल या मोती। देख बाबू कोनो घटले कहिए लजइहे नाय, गाँवे के इज्जत टा हमर इज्जत लागे, ई कहल केकर लागे जे आर केकर से कहले? तो यह राखाल साहब जो वो गाँव के लोग से सभिन से कहा हले। तो राखाल साहब जो वो एक सामाजिक व्यक्ति होते हैं और गांव के सभी लोगों से कहते हैं कि अगर किसी तरह से दिक्कत हो तो हमें जरूर बताना, जरूर बोलना, हम जरूर जो वो इसका उपाय करेंगे और आप लोगों का जरूर हम सहयोग करेंगे। ये आपका काम नहीं, ये हमारा काम होगा, लेकिन आप लोग बताएंगे जरूर। रखाल साहब आपन छुआ मोती कते उमेरे स्कूल में ए, खड़ी धरा के नाम लिखाई देला? तो चार बछर चार महीना और चार दिन, चार बछर चार महीना और चार दिन जब भेले तो अपन बुतरू के जो वो नाम लिखाई दिली। सेबातिक बूंद झिनो ए झिनुके मुँहे पैर के मोती, कैरक मुँहे पैर के कपूर और सांपे के मुँहे पैर के की बन जाए, ये खाली ठाव की हते। तो जिस प्रकार से सेवातिक बूंद झिनुके के मुँहे पैर के मोती बन जाए, कैरा के मुँहे पैर के कपूर और सांपे के मुँहे पैर के मणि बन जाए, इसलिए बोला जाता है कि सेवाती का जो बूंद होता है, जब स्वाद सेवातिक बूंद जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा अहम माना जाता है। अगर वह बूंद बोला जाता है कि झिनुक के मुंह में पड़ जाए तो वह मोती बन जाता है, कैरा के मुंह में पड़ जाए तो वह कपूर बन जाता है और सांपे के मुँह पड़ जाए तो वह मोती बन मणि बन जाता है। तो जैसन संगत में उठन बैठन वैसने बने हैं मानुस, बन जाए मानुस। तो यह कहावत है कि जिस तरह से हम बोएंगे उसी प्रकार से हम फसल को काटेंगे। अगर हम बोएंगे बबूल को तो कहाँ से हम उम्मीद करेंगे कि वहाँ पे हम आम या किसी अच्छा फल हम हमको मिलेगा, वहाँ तो बबूल ही मिलेगा ना। तो ठीक उसी प्रकार से है कि जिस तरह से हमारा उठना बैठना, जिस तरह से लोगों के साथ हमारा संपर्क होता है, उसी तरह से हमारा विचार होता है, उसी तरह से हम लोग जो वो ए, कह सकते हैं कि हमारा जीवन यापन भी उसी तरह से आगे का चलता है। तो समाज में असर जरूर पड़ता है कि आपका व्यवहार कैसा है, आपका विचार कैसा है, इससे ये पता चलता है कि आपका उठना बैठना किस किन लोगों के साथ में है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है कि हमें तीन तीन ट्यूशन धरल हियो, कागज कॉपी फुराई गेल है, उठना ए दूध उठौना करल हो, आरहो पैसा पठाओ, ई चिट्ठी के आर ककरा ठिन भेजले? तो यह चिट्ठी जो वो मोतीलाल अपन बापे राखाल साहब ठिन भेज रहे। दरअसल राखाल साहब जो वो अपने बेटा मोतीलाल को बाहर पढ़ने के लिए भेज देता है और मोती जो मोतीलाल जो वो अपने गलत सहयोगियों के साथ यानी गलत साथियों के साथ वो गलत आदतों से लिप्त हो जाता है और दारू मौत उल्टा सीधा इधर फिल्म देखना, दारू मौत पीना, जैसे कह सकते हैं कि गलत तरीकों से पैसा जो वो खर्च करता है। और जब पैसा घट जाता है तो अपने पिता के पास एक चिट्ठी लिखता है कि हमने जो है वो हमें तीन ठिन ट्यूशन का धरल हियो, कागज कॉपी फुरा गेल है और दूध उठौना करल हो, आरो पैसा भेज दे। लेकिन दरअसल ये पैसा से ना ही वो ट्यूशन कर रहा होता है, ना ही दूध पी रहा होता है, ना ही और कुछ अन्य चीज़ कर रहा होता है। पता चलता है कि ये सारा पैसा जो वो फिल्म देख करके, दारू दारू मौत ये सब में जो वो पैसा उड़ा रहा है। अगला सवाल है कि रात ए, रात जाए के पढ़े हब है, ठंडा से ए, ठंडा से सर्दी भय के गात धीप गेल है, लिखे ना पारलो, ईटा के आर ककर से कहले। तो मोतीलाल जब फेल हो जाता है तो उसके माता पिता पूछते हैं, उसके घर वाले पूछते हैं, उसके पिता पूछते हैं कि आखिर में तुम इतना अच्छा पढ़ने में था तो फेल कैसे हो गया। तो वो बहाना बनाता बताता है, मोतीलाल बहाना बना देता है यहाँ पे कि हम जो वो ए, रात जाके पढ़े ए, पढ़े हव है हवो है, ठंडा से सर्दी भय के देह गात जो वो धीप गेल और लिखे ना पारलो, यह खातिर हम फेल भय गेलों। लेकिन वास्तविक रूप में वो पढ़ाई में कभी उसका मन ही नहीं लगता था, वो आवारा दोस्तों के साथ घूमता फिरता रहता था, दारू मौत ये सब शराब वगैरह का नशा का सेवन करता था और घूमता फिरता रहता था। अगला सवाल है, देख नुनू तोर ऊपर ई हमर आशा है रे, हमर मान मर्यादा टा बचाए ली है बाप, ई कथन ककर लागे। तो यह बात जो वो राखाल साहब अपन बेटा मोती से कहले। शहरे पढ़े ए, पढ़े लेल गेल बादे मोती की करले, तो बेड़ायल संगी ए, संग वो बेड़ाए गेल। तो पहले जो अच्छा था वो ए, कह सकते हैं कि अपने गलत संगतों के साथ लग करके वो भी जो वो गलत आदतों से लिप्त हो जाता है। मोती मैट्रिक के फाइनल परीक्षाएं की कर ले, तो फेल भय गए। तो की कर ले, तो फेल भय गेल। फेल भेद बादे मोती की कर ले, तो शहर के से घरे रहे लागल। अब यहाँ पे जब वो फेल कर जाता है मैट्रिक में तो उसके पिता बोलते हैं कि अब तुम शहर में क्या करेगा, चलो अब आ जाओ घर, बहुत पढ़ लिया। राखाल साहब कैसे मर गेला, तो हार्ट फेल करके वो जो वो मर जाते हैं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, हार्ट फेल करके। साहब जी एते दिनेक अर्जल मान सम्मान इज्जत आबरू जैसे आज सब फुराए गेल हल, एकर जिम्मेदार के हले, तो एकर जिम्मेदार हले ओकर बेटा मोतीलाल। अगला सवाल है कि मोतीलाल अपन मेहरारू के माथे हाथ रख के की कसम खैलक कि दारू मौत छोड़ दिए, तो दारू मौत छोड़ देने के बाद यह बात जो वो कसम खाता है। हमर बिहाने के बेड़ायल छुआ एखन सांझे घर घुर आयल है, ई बात के कहलक, तो यह बात बोलता है मोती माए। यह बात कौन बोलती है, तो मोती माए बोलती है। farichh dahar कहानी संग्रहित प्रकाशक का नाम बतावा, तो बाली डी खोरठा कमेटी बोकारो के द्वारा इसका जो प्रकाशन किया गया। इसका प्रकाशन 2001 और 2021 में इसका प्रकाशन हुआ। पंचम महतो जी के जन्म बछर और जन्म ठाव बतावा, तो 21 जनवरी उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को उनका जन्म होता है माराफारी बोकारो में। चलिए आगे बढ़ते हैं और चौथी कहानी की ओर आते हैं। चौथा कहानी है कर्मा। कर्मा कहानी के लिखवैया का नाम बतावा, तो पंचम महतो के द्वारा लिखा गया है। कर्मा कहानी कौन किताबें छपल है, तो farichh dahar कहानी छपल है। कर्मा कहानी के मुख्य पात्र है तो कर्मा के मुख्य पात्र के लगे, तो कर्मा लगे। कर्मा कहानी कौन समस्या के उखरावल गेल है, तो औद्योगिकरण और विस्थापन के बारे में यहाँ पे बताया गया है इस कहानी में।
कहाँ लोहा कारखाना बने बात सभी गाँव के लोग बोला हलथिन? तो माराफारी लोहा कारखाना बोकारो। अगला सवाल है कि गाँव के लोग की नि, निकले चर्चा कर हथिन? तो कोयला, तांबा, माटी तेल, ये सभी जो वो निकलने की बात वो जो वो गांव वाले करते हैं। तो अगर आपको पूरा कहानी पढ़ना है तो उस कहानी को आप डिटेल में जा करके पढ़ सकते हैं, उसका पूरा प्लेलिस्ट बना हुआ है, वहां से आप सारी कहानी को अच्छे से समझ लेंगे। अगला सवाल है कि एक दिन कौन टाणे गाँव के लोग और अफसर के बीच में मीटिंग भेल रहे? तो चरकी ए, चरकटी टाण। तो चरकटी टाण इसका जो सही आंसर हो जाएगा। जे यहाँ एशिया के सबसे बड़ लोहा कारखाना बनतो ई बात के कहले? तो ऑफिसर गाँव के लोग सभी से कहले ई बात। कौन शहर रकम ओखिन के गांव के बने के बात अफसर गुलेन कहलथिन? तो अफसर लोग जो वो कहीं ना कहीं वो गांव वाले लोगों को एक लुभावना देते हैं कि यह गांव जो है वो कलकत्ता जैसा शहर बना करके हम लोग दिखा देंगे। यहाँ पे पहले यह कारखाना और फैक्ट्री का स्थापना तो होने दो, देखना यह गांव जो है वो पूरा कलकत्ता जैसा शहर बन जाएगा। कर्मा घर से पुनर्वास बादे कौन गाछे खेठे रात के सुतल है सुतल हले? तो वो परास गाछे के नीचू जो वो सुतल हले। कर्मक मिलल पैसा कैसे फुरा गेले? तो अपन बापे के ओझा पानी खर्चा करे और एगो रहे ठेहार करे में। तो पहला तो कर्मा को जो पैसा जब जैसे उसका घर वहाँ पे टूट जाता है विस्थापन इस करने के बाद, तो जो पैसा मिलता है वो पहले आधा पैसा तो खर्च हो जाता है उसके पिताजी के इलाज वगैरह में, और जो कुछ पैसा बचता है वो एक घर बनाने में खर्च हो जाता है सारा पैसा। कर्मा ठेकेदार ठिन कौन काम करो हले? तो चौक ए, चौक कोड़े यानी माटी काटे काम जो वो करता था। ठेकेदार ठिन कते मजदूर काम करो हला? तो पचास साठ गो मजदूर जो वो काम करो हला। कर्मक जोड़ में कई गो लोग काम करो हला? तो कर्मा के जोड़ में के कई गो लोग काम करो हले? तो पांच गो, दो गो मर्द और तीन गो जनी यानी रेजा। रेजा माने की हुए तो महिला मजदूर को जो वो रेजा कहा जाता है, है ना। कर्मा केकर से प्यार करो हले? तो कर्मा जो वो फुलवा से प्यार करो हले। फुलवा के ए, उम्र कते रहो है? तो फुलवा के उम्र उस समय जो था वो सत्रह अठारह बच्चा रहे। कर्मा के उम्र उस समय कितना था? तो कर्मा के उम्र इक्कीस बरिस इक्कीस बाईस बछड़े के उम्र होले। फुलवा कैसे मर जाए? तो चटाइन के तरह चताए के मर जाती है, यानी बड़ा पत्थर के नीचे दब करके जो वो ए, फुलवा मर जाती है। फुलवा मोरल बादे कर्मा केकर से बियाह करो है? तो ककरो से ना करती है, ये वो कुंवारे रहता है, है ना, किसी से विवाह नहीं करता है। गाँव के लोग के जमीन गेल के बदली की की दिए के बात करल हला? तो वहाँ पे जब गांव का जमीन जाने का बात किया जाता है तो उसमें बोला गया था कि वाजिब दाम मिलेगा, घर एक बदल पोख्ता घर मिलतो यानी मजबूत घर बनाया जाएगा, छुअन सबके नौकरी मिलत और कलकत्ता रकम शहर बन जेतो तोर गाँव। लेकिन यहाँ पे आधा बात भी उसको जो पूरा नहीं किया गया। कर्मा काम करे खातिर लेल कौन गाछे के तरह ए कामेक आश्रय लाइन लगवे हवा हले? तो इसका सही आंसर हो जाएगा नीम गाछे के तरह, नीम गाछ इसका राइट आंसर हो जाएगा।
बेलदारिक बेटी, बेलदारिक बेटी हम ए, घर हूँ सुख नाय आर ससुर घर हूँ सुख नाय। तो इसका जो ये बात जो वो केकर लेल कहल गेल है, तो यह बात जो वो कर्मा लेल बोलल गेल है। अगला सवाल है कि कर्मा फुलवा से कहाँ पहिल बेर मिलो है? तो वो पहली बार कहाँ मिलते हैं? तो चौका कोड़े काम करे तहें पे मिलते है। अगला जो कहानी है वो है दीदी जी। तो farichh dahar की जो पांचवी कहानी है वो है दीदी जी। दीदी जी कहानी लेखक के लागत तो पंचम महतो लागत। दीदी जी कहानी कौन किताबें छपल है? तो farichh dahar कहानी ये किताबें छपल है। दीदी जी के नाम की हले? तो दीदी जी के नाम हले फुलमनी। दीदी जी के मर्द के की नाम रहो तो राम बाबू इनकर पति के नाम रहो है दीदी जी के मर्द के नाम। दीदी जी कैसन मेहरारू हलिक? तो एगो सीधा साधा समाज सेविका मेहरारू हली। दीदी जी के पढ़ावे ले राम बाबू से की ए, के कहल हले? तो यह बात जो वो किशुन बाबू बोलते हैं, है ना, यह बात जो वो किशुन बाबू बोलते हैं। फुलमनी दीदी जी के की लेल कांदा हली? तो फुलमनी यानी दीदी जी जो है वो की लेल कांदा हली? तो गिदर नाय होवे के लेल जो वो रोती थी। दीदी जी कहनी में नावा स्कूल भवन के उद्घाटन ककर हाथे करवल गेल हले? तो यह जो उद्घाटन होता है वो दीदी जी यानी फुलमनी के हाथ से ही किया गया था। फुलमनी जिंदगी से हायनिसार या हताश काहे हलिक? तो माय नाय बने के लिए जो वो, वो अपनी जिंदगी से काफ़ी ज़्यादा परेशान और हताश थी। दीदी जी कहानी के मुख्य पात्र लागे तो फुलमनी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दीदी जी कहानी स्कूल शुरू भेल घड़ी केतना बच्चा किशुन बाबू देल हलथिन? तो पांच बच्चा दे करके फुलमनी को इस स्कूल की शुरुआत किया था, लेकिन आगे चल करके काफ़ी ज़्यादा बच्चा जो वो वहाँ पे बढ़ जाता है, क्योंकि फुलमनी वहाँ पे जो वो काफ़ी ज़्यादा मेहनत करती है। दो बछर बादे स्कूल में कई गो छुआ भय गलथिन? तो जहाँ पे पांच बच्चा दे करके इसकी शुरुआत की गई थी वहाँ पे आज चार सौ बच्चा हो गया था फुलमनी के मदद से। और जहाँ पे एक मास्टरनी यानी एक ही मास्टर शिक्षिका के रूप में वो शुरुआत किया था, आज वहाँ पे ग्यारह मास्टरनी हो गया था। दो बछर बाद फुलमनी की बन गई? तो दो बछर बाद जो वो दीदी जी जो वो हेडमास्टरनी बन गई मास्टरनी से। अगला सवाल है कि देख बेटी ई पांच गो छुआ आज से तोर जिम्मा देहियो, तोय एकरा पढ़ाओ आर ई स्कूल के चलाओ। ये बात जे हो के कहले फुलमनी से? तो यह बात जो वो किशुन बाबू फुलमनी से कहते हैं। ए फुलू ईटा की करे हैं तोय, रात दिन खाली कांदबे करबे, ये बात फुलमनी से के कहले? तो यह बात जो वो राम बाबू कहती है फुलमनी के पति। दरअसल फुलमनी का जब बच्चा नहीं होता तो वो काफ़ी ज़्यादा परेशान रहती है, रोती बिलखती रहती है हमेशा घर पे, जिसको लेकर के उसके पति राम बाबू जो वो लगातार बोलते हैं कि आखिर में तुम इस तरह से लगातार ए, हमेशा रोते रहेगी तो तेरा तबीयत और शरीर भी खराब होगा, ऐसे हमेशा रोते मत रहो, हमें भी अच्छा नहीं लगता है इस तरह से।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, तो आर की करब की करब बाँच के, हे विधाता हमरा ई धरती से उठाए ले। ई बात जो वो के कहले? तो यह बात जो वो फुलमनी कहले। माय नाय बने के लिए हाय निसार भाई के ई बात कह है। didi ji कहानी के मुख्य संदेश लागे, तो didi ji कहानी के मुख्य संदेश की लागे? आपन शक्ति के पहचान करे के चाहिए पहला। दूसरा, आपन दुखे डूबले, ए, डूबल रहले आरो दुख बाढ़े है, इसीलिए अपने दुख से निकल करके किसी अलग रास्ते को चुनना चाहिए ताकि उससे जो वो थोड़ा बहुत अच्छा हो सके। समाज सेवा टा सबले बड़ा सुख लागे और मानुष के आपन से ऊपर उठ के दूसरों को मदद करे के चाहिए। तो यह जो वो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन, यानी ये सभी सही है, है ना, ये सभी संदेश जो वो देता है इस कहानी से। राम बाबू अपन मेहरारू के गिदर लेल कहाँ जायले बोलल हले? तो यह बात तो जो वो गाँव एक मोड़ा मंदिर यानी देवी के मंदिर जो वो जाने के लिए बोलते हैं। फुलमनी स्कूल से बाँचल समय कहाँ जा हले और की कर हली? तो समय अगर बचता था स्कूल से तो वो टोला मोहल्ला में सभे घरे जाके जनी सभिन के जागरूक कर हली और कुटीर उद्योग जैसे अगरबत्ती, पापड़, सिलाई बुनाई जैसन काम शुरू कर हलथिन और सभी महिला सबको, सभी महिला सबको जो वो, वो जागरूक भी करती थी ताकि उसका जीवन यापन अच्छे से चल सके। अगला सवाल है कि रकतबारी, रकतबारी ये छठी कहानी है। रकतबारी कैसन रचना लगे? तो यह कहानी है। इसको लिखा किसने है? तो पंचम महतो के द्वारा लिखा गया है। इस किस किताब में छपा हुआ है? तो farichh dahar में। आगे बढ़ते हैं, लेखक हमने पहले देख लिया है। रकतबारी कहानी का मुख्य पात्र लागे तो चरकू इस कहानी का मुख्य पात्र है। रकतबारी कहानी की संदेश दियल गेले? तो बलि प्रथा टा सामाजिक एगो बेजाय प्रथा लागे और मुख्य संदेश इसमें दिया गया कि झारखंड की कुरीतियों का विरोध इसमें जो वो किया गया है। अगला सवाल है कि रक, ए, रकतबारी कहानी ककर घर बियाह हले? तो चरकू घरे बियाह हले। चरकू कौन बेटा के बियाह हले? तो चरकू के बोड़ बेटा के बियाह हले, है ना। अगला सवाल है कि रकतबारी कहानी गाँव एक मान्यता लोग के नाम की रहो है? तो दोकानी काका ओकर नाम रहो है। चरकू के छोट भाई के नाम की हले? तो चरकू के छोट भाई के नाम हले काली। तो इसका सही आंसर हो जाएगा काली। दोकानी काका ठीन के रकतबारी प्रथा विरोध करले करल हले? तो काली जो उसका विरोध किया था, जो कि चरकू का छोटा भाई था। रकतबारी कैसन प्रथा लागे? तो रकतबारी ऐसन प्रथा कि शादी घड़ी दुल्हन के घर ढुके के पहले पठरू के बलि देके रकत के टीका लगावल जा है और गोड़ रकत से लगल अंदर जा है। तो यही प्रथा को जो वो रकतबारी बोला गया है। चरकू के बेटा के बियाह दू गो पठरू के आन दिले? तो ए, टुंगरी कोचा के फूलें, फूल यानी दोस्त उस होता है, दोस्त को ही फूल बोला जाता है, है ना, फूलवा जिसको बोलते हैं। चरकू के बेटा के बियाह कई गो पठरू के दरकार रहो है? तो तीन गो पठरू के दरकार रहो है, घी ढारे में एगो, एगो मड़वा पूजक और एगो रकतबारी खातिर। दोकानी काका चरकू के कौन रंगे के पाठा लाने कहल है? तो करिया पाठा लाने के दिल कहल है कि रकतबारी में जो वो करिया काठा, ए, करिया पाठा के जरूरत पड़तो।
पंचम महतो के जन्म तिथि और जन्म ठाव बतावा तो 28 जनवरी उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को इनका जन्म हुआ था माराफारी बोकारो में। चलिए सातवीं कहानी आते हैं डायन पर। डायन कौन रकम की रचना लागे तो यह एक कहानी है। इसको लिखा ए, किस किताब में छपा हुआ है तो farichh dahar में छपा हुआ है। डायन कहानी ककर नावा बिहा भेल हले तो सुकरा के नावा बिहा भेल हले। सुकरा बहू यानी पत्नी कौन दिन आपन ससुराल लयान भई के आयल हली तो रथ यात्रा के दिन, रथ यात्रा के दिन जो वो लयान करके आयल हली। सुकरा कन्या कौन क्लास ले पढ़ल हली तो सुकरा कन्या जो वो आठ क्लास ले पढ़ल हली, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आठ क्लास। सुकरा कौन क्लास में फेल भई गेल हले तो छठा क्लास में वो फेल भई गेल हले, ओकर बाद वो पढ़ाई लिखाई नहीं कर ले। सुकरा के ससुर की दे ए, की देख कर आपन बेटी के बियाह सुकरा से करल हला तो ओकर बापे के जो भी खेत और खरिहाने के बोड़ बोड़ पोवारे कुंड देख करके अपन बेटी के बियाह जो वो सुकरा से करल हले। ए रे सुकरा तोर बहू नजर लाग गेल हो रे, जो तनी चांदू काका के डाक के आन। ई बात के कहले तो यह बात जो वो सुकरा के माए कहले। अगला सवाल है कि गाँव का नाम जजका ओझा का नाम की रहे तो उस गाँव का जो नाम जजका ओझा का नाम रहता है वो चंदू काका रहता है। सुकरा के बहू के डरावल हले तो सुकरा के के डरावल हले तो बुधनी माए, ऐसा सब ही जो वो वहाँ पे बोलल थीन। सुकरा के बोड़ साला यानी सारा के नाम की रहे तो ओकर नाम रहे बैजू, जो कि एक पढ़ुआ और बुधगर आदमी था। बैजू अपन बह-, अपन बहन के केकर ठिन लेके जा है तो वह जाता है डॉक्टर नीलिमा राय के पास। डॉक्टर नीलिमा के पास यानी डॉक्टर के पास जो वो अपनी बहन को लेकर के जाता है। सुकरक मेहरारू के कौन बीमारी भय गेल रहे, भय गेल रहे तो ओकरा भेल रहे हिस्टीरिया बीमारी। कौन बीमारी भेल रहे तो हिस्टीरिया बीमारी भेल रहे। और सब कहलथिन कि ओकरा नजर लगा दिलियै तो ई भेलै ऊ भेलै, ई रंग रंग के बात जो वो करो हलथिन। डाइन कहानी एक कैसन समाज के देखावल गेल है तो डाइन भूत कुप्रथा के ऊपर यह जो समाज को दिखाया गया है। डाइन कहानी है डाइन ककरा बतवल गेल है तो डाइन जो वो बुधनी माई के यहाँ पे इस कहानी में जो वो बताया गया है। अगला कहानी है वो आठवीं कहानी है चटिया। चटिया कौन रकम में रचना लगे तो यह एक कहानी है। चटिया कहानी कौन किताब में छपल है तो farichh dahar कहानी छपल है। इसको लिखा किसने तो पंचम महतो के द्वारा लिखा गया है। चटिया कहानी है, चटिया का नाम की रहे तो चटिया का नाम रहता है रामचरण। इसका सही आंसर हो जाएगा रामचरण। चटिया कहानी है केकर घर मनसा पूजा हर एक बछर हवा है तो रामचरण के घर में जो वो हर वर्ष जो वो रा-, ए, मनसा पूजा होता है। चटिया कहानी है कौन चटिया के विरोध करा है तो चटिया का विरोध जो करता है वो सीबू करता है। चटिया कहानी है रामचरण कौन देवी की पूजा ए, चटिया भोरा है तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मनसा। चटिया कहानी है के पाठा नाय देल रहे तो इसका सही आंसर हो जाएगा सीबू। सीबू जो वो उसमें पाठा नहीं दिया रहता है। नाय नाय माय छुआ दोष गुना ए, क्षमा करा यानी क्षमा करा, आगू बछर हंसुआ टांगा बेच के जोड़ा पाहुर यानी जोड़ा पाठा हाजिर करब, ई ककर कहल लगे तो यह सीबू के माए कहल हले।
चटिया कहानी की संदेश उखरावल गेल है? तो चटिया कहानी, चटिया भोरना जो है टा एगो ढोंग लागे, एकर में एका रुचि सच्चाई नाय लागे। अगला सवाल है कि की लेल रामचरण बेहोश भय गेल रहे और ओकर ऊपरे ओकर कपारे खून निकल जाए? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सांपे के देखकर। अगला सवाल है कि मनसा देवी ककर देवी कहल जाए? तो मनसा देवी को जो वो सांप की देवी बोला गया है, सांपे की देवी बोलल गेलै। की लेल रामचरण के से सभिन के भरोसा उठ गेलै? तो ओकर डर के देख करके सभिन के भरोसा उठ गए कि ई झूठ मूठ के ई सब बोलो हो, एक सांप से कभी ना डरतले अगर मनसा पूजा ए, मनसा महारानी की ई सही में भक्त रहतल। तो मनसा पूजा कौन महीना में मनावल जाए? तो भादो महीना में जो मनसा पूजा मनाया जाता है। अगला सवाल है कि चटिया रामचरण के की लेल दांत लग जाए? तो चटिया रामचरण के की लेल दांत लग जाए? तो सांप के देख करके अगर जो दांत लग जाए। अगला जो कहानी है वो है नौवीं कहानी मनान। मनान कैसन रचना लागे? तो यह एक कहानी है। मनान कहानी कौन किताबें छपल है? तो यह farichh dahar कहानी ये किताबें छपल है। farichh dahar कहानी संग्रह के लेखक का नाम बतावा, तो पंचम महतो इसके लेखक हैं। मनान के सही अर्थ बतावा, तो मनान के अर्थ होता है मनौती, अपने देवी देवताओं को मनाना वही कहलाता है मनान या मनौती। मदन कर बहू यानी पत्नी के नाम लागे, तो मदन के बहू के या पत्नी के नाम की रुए? तो सुगिया रुए। मदन के माय कहाँ से कहाँ के मनान करल करले हली जकरा पूजा नाय करल हली? तो इसका सही आंसर हो जाएगा नंदवार बाबा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नंदवार बाबा। सुगिया मरद के की नाम रहे? तो सुगिया के मरद के नाम रहे मदन। सुगिया और मदन के बेटा के नाम की रहे? तो दुखू ओकर बेटा के नाम रहे। बड़ी दुख से नौतन नुनुआ आयल हलै, से खातिर अकर नाम जो वो दुखू रखाई गेल हलै। सुगिया अपन नुनुआ के चूल उतारे उतारे के लेल कौन थाने मनान करल हली? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बूढ़ा बाबा के थाने। सुगिया के नुनुआ दुखू के कौन बीमारी भेल रहे? तो उसको जो बीमारी हुआ था वो हुआ था निमोनिया। मनान कहानी ककर खातिर मनान करल गेल है? तो दुखू खातिर जो वो इस कहानी में मनान किया गया है। अगला सवाल है कि मनान कहानी की संदेश उखरावल गेल है? तो अनठेकानी मनान नाय बेजाय लगे, मन खराब भेल बादे डॉक्टर के देखावे के चाहिए। तो ये दोनों ऑप्शन जो वो सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला जो कहानी है वो है manek betha. इस कहानी संग्रह की दसवीं कहानी है। manek betha कैसन रचना लागत? यह एक कहानी है। manek betha कहानी कौन किताबें छपल है? तो farichh dahar किताबें जो वो छपल है। farichh dahar कहानी गोछ के लिखवैया का नाम बतावा, तो पंचम महतो के द्वारा इस कहानी को लिखा गया है। farichh dahar कहानी गोछ में कई गो ए, कहानी है? तो इसमें कुल तेरह गो कहानी है। farichh dahar किताबें कौन दो गो नावा कहानी जोड़ल गेल है? तो इसमें से जो दो नई कहानी जोड़ा गया वो है पूर्णी और दुखा। इसमें पहली कहानी जो वो है हेराइल हॉंसी और अंतिम कहानी है दुखा। चलिए आगे बढ़ते हैं। मानसिक व्यथा कहानी दो गो भाई के नाम की रहे? तो हरि और झरी, ये दोनों भाई का नाम जो वो रहता है।
manek betha कहानी बोड़ भाई कर नाम रहे, तो बोड़ भाई के नाम यहाँ पे की रहे? तो हरि जो वो बड़ा भाई रहता है, जबकि छोट भाई के नाम झरी रहता है। हरि कौन क्लास में पढ़ल रहे? तो हरा-, हरि जो है वो मैट्रिक पासे पढ़ल रहे। हरि के बियाह कते उमरे भेल रहे? तो तेरह बछर उमरे जो वो अकर बियाह भय गेल रहे। घड़ी के बियाह घड़ी ओकर बहुरिया उम्र कते रहे? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आठ बछर। अगला सवाल है कि हरि कैसन काम कर हल? तो हरि जो वो किस प्रकार का काम करता? तो एगो स्कूले मास्टर हला। हरि के कई गो गिदर हले? तो हरि के दू गो गिदर हले। हरि आर झरी में कौन हुठमुड़िया यानी हुड़मुठिया आर मोट बुद्धि रहे? तो झरी जो था वो थोड़ा ये कह सकते हैं कि मोट बुद्धि का रहता है, यानी थोड़ा उतना चालाक नहीं रहता है। अगला सवाल है कि हाई स्कूल में पढ़ते पढ़ते कौन मैट्रिक फेल, ए, फेल भय गेल हल? तो इसका सही आंसर हो जाएगा झरी। हरि आर झरी के कौन पोसले रही? तो हरि आर झरी के के पोसले रही? तो ओकर विधवा माय पोसले रही। इसका सही आंसर हो जाएगा वि-, ओकर विधवा माय। हरि आर झरी के माय की लेल कांदा हली? तो जे माय ओकरा छोट से पोसली ओकरे जान, ए, बना देले, डायन बना देले, तो इसीलिए वह जो वो रो रही थी। ककरा ऑपरेशन खातिर पाँच हजार टका और दो यूनिट खून के दरकार, ए, जुगाड़ करेल डॉक्टर कहले? तो इसका सही, सही आंसर हो जाएगा झरी को। झरी के, ए, पाँच हजार टका और दो यूनिट खून के देले? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ओकर, ए, भाई हरि आर भौजाई। manek betha कहानी की संदेश मिला है? तो manek betha कहानी की संदेश मिलो है? तो आपन परिवार से बढ़कर केहू ना होवे, पहला। दोसर के बात में आए के आपन से लड़े के ना चाहिए, ये भी सही है। तीसरा है कि बाहर के कुटका, कुटचाल से बचे के चाहिए, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी ई सब है इसका जो वो सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला स-, ए, अगला जो कहानी है वो है भूत। भूत कैसन रचना लगे? तो यह एक कहानी है। इस, यह किस किताब में छपा हुआ है? तो farichh dahar किताब में छपा हुआ है। farichh dahar किताब के लेखक, ए, लिखल हथ, तो इसको लिखा है पंचम महतो के द्वारा। उर्मिला के बियाह कौन महीना भेल रहे? तो उर्मिला के बियाह जो है वो बैसाख महीना के अक्षय तृतीया के भेल रहे। उर्मिला के मर्द के की लेल नाम रहे? तो इसका जो सही आंसर वो क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा दीनू यानी दिनुआ। उर्मिला के ससुरारे आर ककर बियाह भेल रहे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सुगियक। एकर ऊपरे भूत आर जैन कह के सभिन बोला हलथिन, तो इसका सही आंसर हो जाएगा क्या? इसका सही आंसर हो जाएगा उर्मिला। उर्मिला के मायक भतीजा के नाम की रहे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा माखन, उसके भतीजा का नाम रहता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उर्मिला के ऊपर कैसन भूत रहे बात सभिन कहा हले?
कोयला कुदरा भूत के बारे में यहाँ पे जो वो चर्चा किया गया, तो कोयला कुदरा इसका जो सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। गाँव के लोग से पंचायती करके कौन भूतेक डहर, डर भगले आर कहले भूत प्रेत कोनो नाय मनेक बोझ लगे जेकर फेराय मानुस फैर के बाज जा है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका माखन। अगला सवाल है कि भूत शीर्षक कहानी है समाजे कौन अंधविश्वास के उखरावल गेल है? तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा भूत। उर्मिला के ममेरा भाई के की नाम रहे? तो उर्मिला के ममेरा भाई के नाम की रहे? तो माखन, इसका सही आंसर हो जाएगा। माखन कैसन लोग रहे? तो माखन जो वो एक पढ़ल लिखल गाँव के नाम छुआ मानुस रहे। farichh dahar कर सही माने हव है, तो सही अ-, अगर माने हव है साफ रास्ता। अगला सवाल है कि डहर शब्द केकर प्रतीक हके? तो डहर शब्द जो वो केकर प्रतीक लगे? तो जिंदगी जिए के सही रास्ता के यहाँ पे दरकार बात करल गेल है। farichh dahar किताबे प्रकाशन बछर आर प्रकाशक बतावा। तो farichh dahar का प्रकाशन बछर अगर ब-, पूछा जाए तो 2001 और 2021 में इसका जो प्रकाशन हुआ था। प्रकाशक के बारे में बात करें तो बालीडीह खोरठा कमेटी बोकारो के द्वारा इसका प्रकाशन किया गया था। आइए बात करते हैं इस कहानी संग्रह की 12वीं कहानी जिसका नाम है पूर्णी। पूर्णी कैसन रचना लगे? तो यह एक कहानी है, ठीक है। बीरू आर पूर्णी कौन कहानी के पात लगे? तो यह जो वो पूर्णी कहानी का पात लगे। पूर्णी कहानी कौन किताबें छपल है? तो farichh dahar कहानी छपल है। बीरू ककर से प्यार करो हले? तो बी-, बीरू जो वो पूर्णी से प्यार करो हले। पूर्णी उम्र कते रहे जखन वो बीरू से मिलल हले? तो उस समय 13-14 वर्ष का उम्र रहता है। बीरू के शादी खातिर पूर्णी की कहले? तो कि तोर हमर जात समाज भिनु भिनु तोय दिकू आर हम होड़ लगूं। तो बीरू जब बोलता है कि शादी क्या हम लोग एक साथ हो सकते हैं, तो इस पर ए, कह सकते हैं कि पूर्णी बोलती है कि नहीं, हम लोग एक साथ कैसे हो सकते हैं, हमारा जात अलग है, तुम्हारा जात अलग है, हमारा समाज अलग है, तुम्हारा समाज अलग है, क्या हम लोगों को एक्सेप्ट वो लोग करेंगे? तो बोलते हैं कि नहीं। और यहाँ पे जो वो बीरू को कोई ए, जवाब नहीं यहाँ पे नहीं मिलता है। अगला सवाल है कि पूर्णिक बियाह कौन गाँव में भेल रहे? तो पहाड़ कोचा के अरकुंजल गाँव में एगो गरीब चासा घरे ओकर बियाह भेल रहे। अगला सवाल है कि पूर्णिक मरद की, ए, की नाम रहे? तो पूर्णी के मरद के नाम रहे सोहराई। पूर्णी कई गो गिदर भय गेल हले? तो पूर्णी के दू गो गिदर हले। पूर्णिक मरद के कपार कैसे फूट गेल हले? तो एगो ए, टेराके जो है वो बजर के ओकर फूट, ए, मूड़ी जो है वो फूट जाए है। पूर्णिक मरद सोहराय के इलाज के करावल, ए, करावल हले। तो पूर्णी के मरद सोहराय के इलाज के करावल हले? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बीरू। बीरू जो है वो उसी रास्ते से गुजर रहा होता है जिसके कारण से वो जो इसका इलाज करता है।
पूर्णी कहानी कैसन कहानी टा कहानी पर रचना रचल गेल है? तो पूर्णी कहानी अगर बात करें तो किस पर लिखा गया? तो सच्चा प्यार, पवित्र प्यार के ऊपर में इस कहानी को लिखा गया है। पूर्णी की बेल बीरू के मुड़े हाथ धर के कसम दे रहली कि बिहा करे के लेल आर हमर गृहस्थी बसावे के लेल। तो यहाँ पे क्या होता है कि जब पूर्णी का विवाह हो जाता है, दो बच्चे की माँ बन जाती है, लेकिन कुछ दिनों के बाद जो वो पूर्णी और बीरू फिर से एक बार एक मेला में मिलते हैं, लेकिन वहाँ पे पूर्णी जो वो काफ़ी ज़्यादा रोने लगती है, उसके आंख से आंसू आ जाता है देख करके बीरू को। और इस तरह से जो वो दोनों का यहाँ पे बात आता है। आगे बात में पता चलता है कि बीरू जो वो आज तक शादी किया ही नहीं है। इसको लेकर के पूर्णी काफ़ी ज़्यादा परेशान होती है और वो अपने सर पे हाथ रख करके कसम खिलाती है कि कसम खाओ कि अब जो है वो तुम अपना शादी कर लेगा और घर गृहस्थी जो वो बसाएगा। साहेब हमर मरद के बचाए दे, ये बात पूर्णी ककर से कहले? तो यह बात जो वो बीरू से पूर्णी कहले। पूर्णी कहानी कौन पत्रिकाएं छपल रहे? तो यह लुवाठी पत्रिकाएं छपल रहे, जिसका अंक 3 था। चलिए आज का आखिरी कहानी देख लेते हैं, दुखा, जो कि इस farichh dahar की अंतिम कहानी बचता है। इससे हम देख लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को। दुखा कौन रकम एक रचना लागे? तो दुखा जो वो एक कहानी है। दुखा कहानी कौन किताब छपल रहे? तो यह farichh dahar किताबें छपल रहे। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। farichh dahar किताबें लिखवैया लागत, तो farichh dahar किसको किसके द्वारा लिखा गया? तो पंचम महतो के द्वारा लिखा गया है। पंचम महतो जी का जन्म भेल रहे, तो पंचम महतो जी का जन्म कहाँ पे हुआ था? तो माराफारी बोकारो में 28 जनवरी 1949 ईस्वी को हुआ था। इनके पिता का नाम गजाधर महतो और माता का नाम झूला देवी था। कार्य की अगर बात करें तो यह बोकारो स्टील प्लांट में ये कार्य के रूप ये कार्य भी कर चुके हैं। दुखा कहानी दासना दमरी घूर घूर के के बेचा हली? तो माला मल्हारिन जे हले वो दासना और दमरी घूर घूर के बेचा हली। माला मल्हारिन के मर्द के की नाम रहे? तो ओकर मल्हारिन के मर्द के नाम रहे दुखा मल्हार। माला मल्हारिन के कई गो छुआ रहो हलत? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 2 गो। माला मल्हारिन और गोटे परिवार कैसन जिंदगी जिया हल? तो ये दोनों जो वो खाना बदोश की जिंदगी जी रहे होते हैं। खाना बदोश होता क्या है? दरअसल इन लोगों का कोई अस्थायी पता नहीं होता है। आज अगर यहाँ पे अपना तंबू टान करके बैठे हुए हैं, कल ए, कुछ दिन के बाद वो यहाँ पे रहेंगे, फिर उसके बाद दूसरे जगह जा करके अपना तंबू तान देंगे, यानी अपना तंबू लगा, तंबू लगा देंगे और फिर कुछ दिन वहाँ पे अपना जीवन यापन करेंगे, फिर उसके बाद दूसरे जगह चले जाएंगे। उसको हम क्या बोलते हैं? यानी खाना बदोश है। उनका अस्थायी पता जो वो एक जगह स्थिर से नहीं होता है। दुखा मल्हार कौन काम कर हल? तो दुखा मल्हार जो वो बांदर खेलवा, ए, खेलवा हल और घूर घूर के ये काम जो वो कर हल। दुखा मल्हार के बेटा के उम्र कते रहे? तो बेटा के उम्र रहे 12 बछर और बेटी के लगभग 1.5 बछर उम्र रहे उ घड़ी।
अगला सवाल है कि जे बेटा आज से तोरा आजाद कर दिलियो रे, जो अपन माय बाप ठिन जो खेल कूद आर मौज कर, आर पारबे तो हमरा माफ कर दिए। तो यहाँ पे क्या होता है कि दुखा मल्हार जब बंदर को लेकर के साथ साथ में नचाने जाता है तो वो काफ़ी ज़्यादा पैसा भी कमाता है उससे और उसका घर वगैरह भी जो वो अच्छे खासे चल रहे होते हैं। लेकिन एक दिन क्या होता है कि जब सोहराय का त्यौहार त्यौहार होता है तो उस समय शहर से जो वो बंदर खेला यानी नाच दिखा करके वो वापस लौट रहा होता है, तब तक रास्ते में एक शराब का दुकान मिलता है उसे दुखा मल्हार को, और वहाँ पे क्या होता है कि अपने आप को वो कंट्रोल नहीं कर पाता है और वहाँ पे शराब काफ़ी ज़्यादा पी लेता है, जिसके कारण से पीने के कारण से उसका होश नहीं रहता है। और वहाँ पे उसे ये सारा चीज़ समझ में आने लगता है कि आखिर में बंदर को हमने रखा, इसके माँ बाप भी तो खोज रहे होंगे इसको। ये सोच करके बंदर को वो खोल देता है और बोलता है कि जाओ बेटा, आज के बाद तुम आज़ाद हो और जाओ तुम अपने माँ माँ बाप के पास रहना, और हो सकता है कि तुम हमें जो वो माफ़ कर देना जो हमने तुम्हें इतना दिन तक अपने माँ बाप से दूर रखा। तो यह बात जो वो दुखा मल्हार ककर से कहले तो बांदर से कहले, यानी बंदरिया से कहले। दुखा मल्हार के दुख कैसे भय जाए? तो दुखा मल्हार के दुख इसलिए भय जाता है क्योंकि बांदर ना रहे के लिए। बांदर जब तक बंदर जब तक रहता है उसके साथ में तब तक वो नचा करके जो वो अपना किसी तरह से अच्छा खासा अपना जीवन यापन चल रहा था। दुखा मल्हार के दुख फेर कैसे घुर जाए यानी दूर हवा है तो बांदर फेर घुर के आए जाए, जकर कारण से जो वो दुइयों के यहाँ पे इस तरह से चीजें जो वो देखने को मिलता है। दुखा मल्हार के दुख फेर कैसे घुर जाए तो बांदर फेर घुर के आ जाए जकर चलते। दुखा मल्हार के संग कमाए ए, लेल की भेलै? तो दुखा मल्हार के नाय कमाए के लेल की भेलै? तो जैनी छुआ सभिन ओकरा छोड़ देलथिन। जिस समय क्या होता है कि दुखा मल्हार पैसा कौड़ी कमा रहा होता है, उसकी पत्नी जो है माला मल्हारी वो बड़ा अच्छे से साथ दे रही होती है, सब कुछ अपना सही चल रहा होता है। लेकिन जैसे दुखा मल्हार का कमाना बंद होता है तो वैसे उसकी पत्नी का रंग बदल जाता है और वो उसे सपोर्ट नहीं करने लगती है। थोड़ा बहुत जो खाना बचा खुचा होता है वो खाना जो वो दुखा मल्हार को बढ़ा देती है, बाकी की वो अपने बेटा बेटी के साथ वो अपना आराम से रहने लगती है। इसीलिए यहाँ पे बोला गया है कि सुख का साथी सबको होता है, दुख का साथी कोई नहीं होता है। यानी जब तक आपके पास पैसा है तो आपके सपोर्ट में कई लोग खड़े रहेंगे, लेकिन अगर आपके पास धन दौलत नहीं है तो आपके सपोर्ट में भी कई कई लोग जो वो नहीं आते हैं। तो इस तरह से ये सारा कहानी अगर बात किया जाए तो farichh dahar की लगभग तेरह कहानी हम लोगों ने देखा और उन तेरह कहानियों से जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं वो सारे प्रश्नों को हम लोगों ने एक वीडियो में कंप्लीट करने का प्रयास किया है। और उम्मीद करते हैं कि आपको यह वीडियो सेशन आप सभी को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जब भी कोई अगला वीडियो इस तरह का अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास चला जाए और आप आसानी से उन सारी वीडियोज़ का बेनिफिट्स उठा पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं हम एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं और अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।